हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI Foundation Classes में। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स, चाहे वो आईटीआई एग्जाम से रिलेटेड हो या फिर आईटीआई जॉब से रिलेटेड, रेगुलर इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक पहुंचाता रहता हूं। तो दोस्तों, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचते रहें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। गाइस आज के इस वीडियो में जिस आईटीआई गवर्नमेंट जॉब के बारे में डिटेल्स में यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ, उसमें 20 से भी ज़्यादा ITI Trades वाले कैंडिडेट्स जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो कौन-कौन सी ऐसी ITI Trades हैं जिनसे पास आउट कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल हैं, योग्य हैं। इसके अलावा ऑनलाइन आवेदन जो है वो कब से स्टार्ट होगा और इसके अलावा जो सिलेक्शन प्रोसेस है, एग्जाम पैटर्न है, वो कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो गाइज स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे होंगे, ये जो Job Vacancy है वो रहने वाली है CSIR, मतलब central electrochemical research institute CSIR के अंतर्गत जो है यहाँ पे ये आईटीआई जॉब रिक्रूटमेंट जो है ओपन हुई है। गाइस ऑनलाइन आवेदन जो है इस वैकेंसी के लिए स्टार्ट हो चुका है 23 अक्टूबर 2024 से, ठीक है। तो 23 अक्टूबर 2024 से जो है ऑनलाइन आवेदन ओपन हो चुका है और इसकी एंड डेट, लास्ट डेट जो है वो है गाइस 6 दिसंबर 2024 तक, ठीक है। अब देखिए गाइस, इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट जो है सबसे पहले दो तरीके की वैकेंसीज इसमें अवेलेबल है। एक है टेक्निकल असिस्टेंट, तो ये IT students के लिए नहीं है, और दूसरी है टेक्नीशियन। तो टेक्नीशियन की जो 28 पोस्ट है, 28 पोस्ट जो है वो कंप्लीट आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए। सैलरी यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे गाइस, स्टार्टिंग सैलरी है 19,900 से 63,200 रुपये तक। एज क्राइटेरिया भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है, 28 ईयर्स, ये जनरल कैटेगरी के लिए है गाइस। इसके अलावा S T, S C, O B C को जो है एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलने वाला है। तो काफ़ी बढ़िया, शानदार, ज़बरदस्त ये वैकेंसी रहने वाली है। जो कैंडिडेट्स चाहते हैं कि हाई फाई एक अच्छे लेवल वाली गवर्नमेंट जॉब मिले, वो सभी इस वैकेंसी के लिए आवेदन जरूर करें। अब देखिए इसके बाद में सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि कौन-कौन सी ITI Trades हैं जो इस जॉब के लिए एलिजिबल है, मतलब इस जॉब के लिए जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है टेक्नीशियन पोजीशंस के लिए सबसे पहले जो पोस्ट है वो है यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रीशियन एंड वायरमैन ट्रेड की। Electrician trade and wireman trade जो है वो उसके लिए यहाँ पे तीन पोस्ट अवेलेबल है। और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे अनरिजर्व कैटेगरी, मतलब जनरल कैटेगरी जो है उसका एज क्राइटेरिया 28 साल है और ओबीसी कैटेगरी के लिए जो यहाँ पे एज क्राइटेरिया 31 है। एस टी एस सी वाले भी जो है यहाँ पे जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आगे देखिए गाइस, इसमें जो नेक्स्ट टेक्नीशियन की पोस्ट है वो है सिविल ड्राफ्टमैन के लिए, ठीक है। सिविल ड्राफ्टमैन ट्रेड जो है वो भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं और सिविल ड्राफ्टमैन की टोटल यहाँ पे दो पोस्ट अवेलेबल है, एक है ओबीसी के लिए और एक है एससी कैटेगरी के लिए, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है वो है यहाँ पे फीटर ट्रेड के लिए। फीटर ट्रेड के लिए भी यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ओबीसी और एससी कैटेगरी की दो पोस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट जो है ये मशीनिस्ट ट्रेड के लिए है, मशीनिस्ट ट्रेड की भी यहाँ पे दो पोस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट इसके बाद में इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड जो है उसके लिए भी दो पोस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। इसके बाद में नेक्स्ट है laboratory assistant chemical plant trade. Guys इस ट्रेड से बहुत ही कम वैकेंसीज हमें देखने को मिलती है, बट यहाँ पे देखिए लेबोरेटरी असिस्टेंट ट्रेड के लिए भी जो है पोस्ट अवेलेबल है और ओबीसी कैटेगरी की एक पोस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। गाइस नेक्स्ट जो है वो है पेंटर ट्रेड। अब आपको पता है यार पेंटर ट्रेड के लिए भी जो है काफ़ी कम गवर्नमेंट वैकेंसीज देखने को मिलती है, बट यहाँ पे देखिए एक पोस्ट जो है पेंटर ट्रेड के लिए। नेक्स्ट है ग्लास ब्लोअर। ग्लास ब्लोअर की पोस्ट यहाँ पे एक है ओबीसी कैटेगरी के कैटेगरी के लिए। इसके बाद में कारपेंटर की भी एक पोस्ट अवेलेबल है। इसके बाद में देखो आर एस सी जो ट्रेड है, ठीक है, refrigeration and air conditioning mechanic जो ट्रेड है उसके लिए भी यहाँ पे दो पोस्ट अवेलेबल है। टर्नर के लिए एक पोस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट वेल्डर ट्रेड के लिए भी यहाँ पे एक पोस्ट अवेलेबल है। और इसके बाद में देखिए COPA trade, computer operator and programming assistant. इसके अलावा जो computer hardware and network maintenance C H N M जो ट्रेड है उसके लिए भी यहाँ पे टोटल चार पोस्ट अवेलेबल है गाइस। सी एच एन एम और कोपा ट्रेड जो है इन दोनों के लिए यहाँ पे टोटल चार पोस्ट अवेलेबल है। बड़ा ही गोल्डन चांस है आपके पास में, आप लोग जरूर आवेदन कीजिए गाइस। इसके अलावा प्लम्बर ट्रेड के लिए एक पोस्ट अवेलेबल है। और इसके बाद में देखो यार जो आपका डिजिटल फोटोग्राफर ट्रेड है उसके लिए भी यहाँ पे एक पोस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट है food production catering and hospitality assistant, इस ट्रेड के लिए एक पोस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे मोटर मैकेनिक ट्रेड के लिए भी यहाँ पे दो पोस्ट अवेलेबल है। तो इस तरीके से गाइस कंप्लीट जो भी एलिजिबल ITI Trades थी और उनकी कितनी कितनी पोस्ट अवेलेबल है वो कंप्लीट मैंने यहाँ पे बता दी है, ठीक है। लगभग 20 से भी ज़्यादा ही ITI ट्रेड है जो यहाँ पे एलिजिबल है। सभी स्टूडेंट्स जो है जो भी एलिजिबल है इन ITI ट्रेड से पास आउट है वो जरूर जरूर जो है इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन करें।
नेक्स्ट है गाइज इसके बाद में how to apply, मतलब आपको ऑनलाइन आवेदन जो है वो कैसे करना है। तो आवेदन करने के लिए देखिए बाकायदा यहाँ पे लिखा हुआ है eligible candidates are required to apply online only through C S I R C E C R I website. तो आप लोगों को इस वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे जाके 23 अक्टूबर, अब हो चुका है 23 अक्टूबर, तो ऑब्वियसली जो है इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट हो चुका है। इस वेबसाइट पे जाइए और ऑनलाइन आवेदन जो है आप लोग यहाँ से कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो भी यहाँ पे गिवन है, पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन फीस रखी गई है। इसके बाद में देखिए गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, सिलेक्शन प्रोसेस और जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो जो टेक्नीशियन पोस्ट है उसके लिए देखिए यहाँ पे ये रहा टेक्नीशियन, ठीक है। टेक्नीशियन पोस्ट के लिए सबसे पहले आप लोगों का होगा यहाँ पे स्किल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट बोल दो या स्किल टेस्ट, इसका मतलब आप लोगों का जो है प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। प्रैक्टिकल एग्जाम में आप लोगों का क्वालिफाई जो है, जो भी कैंडिडेट्स इसको क्वालिफाई करेंगे, क्वालिफाई होने के बाद में आप सभी स्टूडेंट्स का जो है four stage second competitive written examination, फिर उसके बाद में सेकंड स्टेज, फर्स्ट स्टेज आप लोगों का ट्रेड टेस्ट होगा और सेकंड स्टेज जो है कॉम्पिटिटिव रिटन एग्जाम होगा, ओएमआर बेस्ड या फिर सीबीटी एग्जाम होगा, जिसमें एमसी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। टेंथ और प्लस आईटीआई स्टैंडर्ड के क्वेश्चन होंगे, 150 क्वेश्चन होंगे। और यहाँ पे देखिए 150 क्वेश्चन के लिए आपको ढाई घंटे, दो घंटे और 30 मिनट का समय मिलेगा। जो 150 क्वेश्चन है उसका तीन पार्ट होगा। पेपर फर्स्ट जो है उसमें आपका रीजनिंग होगा 50 क्वेश्चन का, पेपर सेकंड जो है उसमें जीके और इंग्लिश होंगे 25-25 क्वेश्चन के, ठीक है। ये 30 मिनट का स्लॉट होगा और ये एक घंटे का स्लॉट होगा, ठीक है, डेढ़ घंटे हो गए। बचा थर्ड पार्ट जिसमें आपका टेक्निकल नॉलेज के 50 क्वेश्चन आएंगे और एक घंटे का आपको यहाँ पे भी समय मिलेगा। तो इस तरीके से आपके तीन पार्ट हो गए। एक हो गया आपका रीजनिंग का 50 क्वेश्चन, सेकंड पार्ट में दो सब्जेक्ट आपके जीके और इंग्लिश 25-25 क्वेश्चन के, और थर्ड पार्ट जो है उसमें आपका कंसर्न सब्जेक्ट का मतलब है ट्रेड थ्योरी जो है आपका, वहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे 50 क्वेश्चन। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहने वाली है, राइट। और हर क्वेश्चन के आपको तीन मार्क्स मिलेंगे, हर क्वेश्चन के तीन मार्क्स मिलेंगे, और अगर नेगेटिव आप गलत करते हो तो एक मार्क्स जो है नेगेटिव आपका हो जाएगा। इस तरीके से गाइस आप लोगों का एक कंप्लीट एग्जाम पैटर्न जो है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। जो भी ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, जो एलिजिबल है, जो योग्य हैं, चाहते हैं अपनी लाइफ में एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब हासिल करना, वो जरूर इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन करें। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के यूजफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए फिर लेकर आऊँगा, जरूर लेकर आऊँगा। तो गाइस जुड़े रहिए हमारे साथ, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।